हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी के ATS CLASSES में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वेल्डिंग का लेक्चर नंबर सिक्स। और अभी तक हम लोगों ने टोटल पाँच लेक्चर डिस्कस कर लिया है। धीरे धीरे हम लोग वेल्डिंग में आगे बढ़ रहे हैं। अभी तक हम लोग हम लोगों ने स्टार्ट किया था क्या आर्क वेल्डिंग, और हम लोगों ने समझा कि आर्क वेल्डिंग में बहुत सारे कंसेप्ट समझे कि मिनिमम आर्क में अगर आर्क वेल्डिंग करना है तो सेटअप में आपको क्या चाहिए, एक पावर सप्लाई का सोर्स चाहिए, इलेक्ट्रोड चाहिए, और जिसको आपको बेस मटेरियल जिसको आपको वेल्डिंग करना है वो चाहिए। फिर जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़े वहाँ पे पोलैरिटी के बारे में समझे, डायरेक्ट करंट स्ट्रेट पोलैरिटी क्या होती है, रिवर्स पोलैरिटी क्या होती है। फिर हमने देखा कि भाई अच्छा आर्क ब्लॉक नाम करके कोई चीज़ होती है, हमें स्टेबल आर्क चाहिए तो हमें फ्लक्स कोटिंग करना पड़ेगा। फ्लक्स क्या होता है, मिक्सचर ऑफ बहुत सारे केमिकल हो गया, एलोइंग एलिमेंट का मिक्सचर होता है, और जो इलेक्ट्रोड के ऊपर में ये परत चढ़ाई जाती है, ठीक है। और मोल्टन मेटल को प्रोटेक्ट करने के लिए कौन प्रोटेक्ट करता है, स्लेग प्रोटेक्ट करता है। तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि ये जो इलेक्ट्रोड होता है ना, इलेक्ट्रोड भी मार्केट में बहुत अलग-अलग तरह के डायमीटर के हो या अलग-अलग मटेरियल्स के पाए जाते हैं। मतलब किस मटेरियल में हमको कौन सा इलेक्ट्रोड यूज़ करना है वो उसके डेजिग्नेशन से समझ में हमें आ जाता है। मतलब अब हमें इलेक्ट्रोड जो भी रहते हैं उसके जो डेजिग्नेशन होते हैं, जो उसका नामकरण रहता है उसके बारे में जानने वाले हैं। मतलब स्पेसिफिकेशन ऑफ इलेक्ट्रोड के बारे में जानेंगे। और ये क्या है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग ये सारे चीज़ आपके यहाँ पर है, ठीक है। जैसे कि अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पर देखो टोटल छः टर्म मिलेंगे, one two three four five six, और ये जितने भी सारे सिक्स टर्म है ना यहाँ पे, इनका कुछ ना कुछ मतलब होता है। मान लो किसी इस, यहाँ पर एक एग्जांपल लेके हम लोग यहाँ पे चल रहे हैं कि कुछ वेल्डिंग का कुछ डेजिग्नेशन कुछ इस तरीके से दिया हुआ है। अब हमें समझना है कि ई का मतलब क्या होता है। तो ई का मतलब अगर यहाँ पे कहीं पे लिखा हुआ रहता है तो फर्स्ट जो यहाँ पे अल्फ़ाबेट लेटर रहता है वो शो करता है कि इलेक्ट्रोड का मैन्युफैक्चरिंग किस प्रोसेस से हुआ है। ई का मतलब क्या हो गया, एक्सट्रूजन हो गया। समझ में आ गया। अब जैसे हम लोग यहाँ पे अब नंबर डिजिट क्या है, वन लिखा हुआ है, तो सेकंड पॉइंट में हम लोग समझने वाले हैं कि भाई वन का मतलब क्या होता है। तो सेकंड जो आपका डिजिट दिया हुआ रहता है वो बताता है टाइप्स ऑफ फ्लक्स कोटिंग। मतलब वन अगर लिखा हुआ तो उसका मतलब हो गया हाई सेलुलोज, और टू अगर हो गया तो उसका मतलब क्या होता है यहाँ पे हाई टाइटेनियम, ठीक है। थर्ड डिजिट क्या है यहाँ पे टू है। अब टू का मतलब क्या होता है, यहाँ तक टू का भी कुछ अलग मीनिंग निकल के यहाँ पे आता है। टू का मतलब यहाँ पे होगा कि पोजीशन ऑफ इलेक्ट्रोड, जैसे बहुत सारे मैंने आपको बताया था कि फ्लैट पोजीशन पे आप वेल्डिंग करते हो, हॉरिजॉन्टल पे करते हो, आप डाउनवर्ड डायरेक्शन में करते हो, ठीक है, अपवर्ड में करते हो, ओवरहेड में करते हो, ठीक है। तो ये जो तीसरा डिजिट है टू, तो टू का मतलब आपको यहाँ पर देख के समझ में ये आ रहा होगा कि टू बता रहा है कि जो मेरा वेल्डिंग हो रहा है ना वो फ्लैट भी हो रहा है और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी हो रहा है। मान लो कोई एक ऐसा सरफेस रहा होगा जिसको हम लोग फ्लैट डायरेक्शन में भी वेल्डिंग कर रहे होंगे और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी वेल्डिंग कर रहे होंगे, ठीक है। उसके लिए वो इलेक्ट्रोड का वहाँ पे क्या दिया हुआ, इस थर्ड डिजिट का मतलब वो यहाँ पे ये वाली जो डिजिट थी।
फोर्थ डिजिट में भी टू लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब हो गया? फोर्थ डिजिट का टू का मतलब हो गया कि पोलैरिटी जो है भैया इलेक्ट्रोड को क्या देने वाले हो। तो देखो वन टू, अब यहाँ पे पॉजिटिव पॉजिटिव मैंने लिखा हुआ है, लेकिन आप यहाँ पे ये समझो कि यहाँ पर डी नहीं होगा, यहाँ पर डी निगेटिव कर लेना, क्योंकि डी सी आर पी का मतलब होता है डायरेक्ट करंट रिवर्स पोलैरिटी, जिसमें आप लोग इलेक्ट्रोड को कौन सा पोलैरिटी देते हो, पॉजिटिव देते हो, ठीक है। टू में लिखा हुआ डी सी ई एन मतलब डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड निगेटिव या तो डायरेक्ट करंट स्ट्रेट पोलैरिटी, इसमें इलेक्ट्रोड को क्या साइन देते हैं, पोलैरिटी निगेटिव देते हैं। तो यहाँ पे जो टू डिजिट रह गया, इससे आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो इलेक्ट्रोड है मेरे भाई, यहाँ पे जो आपको फोर्थ, फोर्थ वाला जो आपका यहाँ पे पार्ट बन रहा है one two three fourth part में अगर टू लिखा हुआ है तो वो डायरेक्ट करंट स्ट्रेट पोलैरिटी में वो इलेक्ट्रोड यूज़ होने वाला है। अगर वहाँ पे वन रहता तो ये डायरेक्ट करंट रिवर्स पोलैरिटी में यूज़ होगा। और बाकी का ये तीन डिजिट क्या यहाँ पे शो कर रहा है, देखो ये तीन डिजिट यहाँ पे क्या शो कर रहे होंगे, इस उस इलेक्ट्रोड का स्ट्रेंथ बता रहा होगा। लेकिन यहाँ पर भी तीन अलग अलग डिजिट है एक साथ। फोर का मतलब टेंजाइल स्ट्रेंथ, टू का मतलब यील्ड स्ट्रेंथ और थ्री का मतलब हो गया परसेंटेज ऑफ एलोंगेशन। क्या आपको ये पूरा नॉमेनक्लेचर आपको याद होना चाहिए? जी, ये एक एग्जाम्पल आपको याद रखना पड़ेगा कि पहला बताएगा मेरा क्या types of manufacturing process, second क्या बताएगा कि भाई फ्लक्स कोटिंग कौन सा है, कि हाई सेलुलोज है कि हाई टाइटेनियम है। दूसरा बताएगा आपको क्या पोजीशन ऑफ इलेक्ट्रोड कौन सा आपने फ्लैट हॉरिजॉन्टल, ठीक है। चौथा पार्ट बता रहा है आपको क्या कि आपने कौन सा पोलैरिटी यूज़ किया हुआ है, और इसमें आपका पांचवा पार्ट बता रहा है कि स्ट्रेंथ जो है कौन कौन सा स्ट्रेंथ बता रही है। और छठा पार्ट में अगर जो आपका यहाँ पे डिजिट दिख रहा होगा, वहाँ पे अल्फाबेटिकल लेटर जो दिखा आपको वहाँ पे, वो बताता है स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग इलेक्ट्रोड। जैसे पी का मतलब होता है डीप पेनिट्रेशन। डीप पेनिट्रेशन जो होती है वो किस वेल्डिंग प्रोसेस, प्रोसेस में मिलती है, डायरेक्ट करंट स्ट्रेट पोलैरिटी में, जहाँ पे टू थर्ड जो हीट होती है वर्कपीस में जनरेट होता है और वन थर्ड हीट जो होती है इलेक्ट्रोड में जनरेट होती है। इसमें डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन जो होती है वर्कपीस में, ये क्या होती है, डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन इसमें ज़्यादा होती है। समझ में आ गया आपको? तो ये रहा यहाँ पे कुल मिला के डेजिग्नेशन ऑफ इलेक्ट्रोड। तो डेजिग्नेशन ऑफ इलेक्ट्रोड में कितने टोटल पार्ट होते हैं, छः पार्ट होते हैं और हर एक पार्ट का कुछ ना कुछ मीनिंग होता है। अब मुझे ये बताना, जब हम लोग लेक्चर नंबर फाइव डिस्कस हम लोगों ने किया था, तो लेक्चर नंबर फाइव में मैंने बार बार वहाँ पे इलेक्ट्रोड पे क्या लगाया था, फ्लक्स का कोटिंग लगा दिया था। क्या लगाया था, ये अगर कोई इलेक्ट्रोड है तो उसके चारों तरफ मैंने क्या किया था, यहाँ पे जो है फ्लक्स की कोटिंग लगाया था। और फ्लक्स के कोटिंग के मैंने बहुत सारे फ़ायदे बताए थे कि भाई ये आर्क यहाँ पे स्टेबल मिलेगा, ठीक है। और जो मोल्टन मेटल रहता है ना, मोल्टन मेटल, मोल्टन मेटल जो रहता है बेस मटेरियल का, उसको स्लेग के द्वारा प्रोटेक्ट किया जाता है, जिससे हीट ट्रांसफ़र बाहर नहीं हो जा, हो पाता है, ठीक है। उसमें हम लोग स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए उस वेल्डिंग जॉइंट का हम लोग एलोइंग एलिमेंट मिलाते हैं। लेकिन हर एक सिक्के का बोलते हैं कि दो पहलू होते हैं मेरे भाई। फ्लक्स कोटिंग करने के कुछ बेनिफिट भी होते हैं तो कुछ लॉसेस भी मिलेंगे। अब क्या लॉसेस है मेरे भाई?
लास्ट वीडियो में तो सारे आपको बेनिफिट ही मैंने करवाया। अब क्या होता है कि ये कोई बेस मटेरियल है, यहाँ पे हमें वेल्डिंग करना है और ये मेरा क्या है, इलेक्ट्रोड है, और इलेक्ट्रोड के चारों तरफ यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या है, फ्लक्स कोटिंग है। ये देखो पूरे सिलेंड्रिकल सरफेस में रहता है, इलेक्ट्रोड भी सिलेंड्रिकल ही रहता है, ठीक है। अब आपने क्या किया भैया, यहाँ पे तो आर्क जनरेट करके यहाँ पे मोल्टन मेटल आपने यहाँ पे इस बेस मटेरियल के ऊपर में आपका मोल्टन मेटल आ गया, और आपका पता है इसको प्रोटेक्ट कौन करता है, ये स्लैग जो है प्रोटेक्ट करता है। अब किसी टाइम क्या हो सकता है कि ये जो आपका मतलब जो आर्क रहता है, आर्क जो होता है इस स्लैग पे मान लो फोर्स लगाया, तो स्लैग पे अगर वो फोर्स लगाएगा तो नहीं लगता ये जो स्लैग जो इम्प्योरिटीज रहता है और यहाँ पे आपका अंदर में मोल्टन मेटल है, ये बेस मटेरियल में क्या कर जाता है, इंक्लूजन हो जाता है। इसका मतलब बेस मटेरियल के अंदर ये चला जाता है। तो ये भी एक तरह का क्या हो गया, डिफेक्ट ही तो है। स्लैग का इंक्लूजन नहीं होना चाहिए था। कहाँ पे नहीं होना चाहिए था, इस बेस मटेरियल में, क्योंकि अगर स्लैग का इंक्लूजन हो जाएगा तो प्रॉपर्टीज़ जो इस बेस मटेरियल की है वो यूनिफॉर्म आपको नहीं मिलने वाली है। तो ये स्लैग इंक्लूजन आपको समझ में आ गई, जो ड्रॉपलेट्स आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे कि ये ड्रॉपलेट्स यहाँ पे पैदा हो जाएगा। और क्या हो सकता भैया कि हमें पता है कि ठीक है इलेक्ट्रोड के ऊपर आपने परत तो भैया चढ़ा दिया, लेकिन आप ये बताइए वो इलेक्ट्रोड के ऊपर चारों तरफ जो परत चढ़ाए हो उसकी चारों तरफ भी तो एटमॉस्फेयर है। एटमॉस्फेयर में क्या है, मॉइस्चर है कि नहीं, वाटर वेपर है ना मेरे भाई, वो एच टू ओ को एब्जॉर्ब कर सकता है, और एच टू ओ भाई जब दो भाग में बंटता है तो वो हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन, मतलब अब वो क्या कर सकता है, वो मोल्टन मेटल के साथ मिलके मेटल ऑक्साइड बना सकता है, मेटल ऑक्साइड बना सकता है। और क्या कर सकता है वो, हाइड्रोजन गैस अगर जैसे यहाँ पे बेस मटेरियल में एंट्रैप हो जाएंगे तो भैया यहाँ पे निकल के आ जाएगा क्या, गैस डिफेक्ट निकल के आ जाएगा। तो ये जो पूरा ज़्यादा समस्या निकल के आता है ये दो मटेरियल्स के लिए निकल के आता है, एक एल्यूमिनियम के लिए निकल के आता है, एक मैग्नीशियम के लिए निकल के आता है। भाई ये कैसे होता है बताओ कि ये देखो यहाँ पे इलेक्ट्रोड, ये बेस मटेरियल, यहाँ पे लिक्विड मटेरियल था, और इसको भैया यहाँ पे इस तरीके से ये चारों तरफ से जो आपका स्लैग रहता है वो प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट किया हुआ था, लेकिन भैया एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर एब्जॉर्ब किया फ्लक्स ने और इस मोल्टन मेटल के साथ मिलके एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बना दिया। अब एल्यूमिनियम का जो मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर होता है वो होता है छः सौ हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। मतलब जब हम स्टार्टिंग में यहाँ पे स्पार्क को जनरेट किए मान लो, तो इस एल्यूमिनियम मटेरियल को जब हम लोग वेल्डिंग करेंगे तो हमें ओनली 600 डिग्री सेल्सियस अगर टेम्परेचर अगर रहेगा तो वो ईजिली मान लो वहाँ पे वेल्डिंग हो जाएगी। बट अगर यहाँ पे मेटल एल्यूमिनियम का ऑक्साइड अगर यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया है तो उसको मेल्ट करने के लिए 2700 डिग्री सेल्सियस, मतलब बेस मटेरियल से भी ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए, समझ रहे हो। तो इस केस में भैया ये मेट एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के केस में जो मेटल का ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है तो उस मेटल ऑक्साइड की जो आपका टेम्परेचर रहती है बहुत ज़्यादा रहता है, तो वो वेल्डिंग करने में वहाँ पे समस्या आती है। तो यही सब सारे पॉइंट यहाँ पे बताया गया है कि क्या-क्या होता है केस ऑफ एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम। तो आप हमेशा याद रखना कि एल्यूमिनियम के केस में अब क्या होता है कि यहाँ पे हम लोग एसी सप्लाई यूज़ करते हैं। एसी सप्लाई से क्या होता है कि मान लो ये एक बार में निगेटिव रहेगा, ये एक बार पॉजिटिव रहेगा, ये एक बार पॉजिटिव रहेगा, एक बार निगेटिव रहेगा। पोलैरिटी चेंज होने के कारण यहाँ पर जो मेटल ऑक्साइड होता है भैया, ये मेटल ऑक्साइड अपने आप हट जाती है। तो एल्यूमिनियम के केस में हम लोग जो है कौन सा पावर सप्लाई का यूज़ करते हैं, एसी पावर सप्लाई, क्योंकि वहाँ पे मेटल ऑक्साइड की जो परत बनती है ना, उस परत को हम लोग हटा देते हैं। हम क्या हटाएंगे, वो जो पोलैरिटी जो चेंज हो रही है अपने आप एसी सप्लाई में, उसके कारण जो है वो मेटल ऑक्साइड का जो आपकी लेयर है वो हट जाती है। किसमें, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के केस में। तो यहाँ पे देखो वही बताया गया कि जो इलेक्ट्रिक आर्क रहता है वो अप्लाई करता है कुछ क्या, कुछ फोर्स किस पे, उस स्लेग पे। तो उससे स्लेग क्या हो जाता है, inclu-, included inside the weld bead. Weld bead क्या होता है कि जब हम लोग वन पास में वन, जब हम लोग वेल्डिंग टॉर्च मान लो वेल्डिंग कर रहे हैं तो सिंगल पास में जो मटेरियल डिपॉजिट किए उसको वेल्ड बीड बोलते हैं। और जब ये मोल्टन वेल्ड अवस्था में रहता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेल्ड पूल बोलते हैं। तो इस वेल्ड बीड में क्या हो सकता है भैया, स्लेग का इंक्लूजन हो सकता है। क्यों? क्योंकि अगर आर्क कुछ फोर्स लगाएगा तो भैया यहाँ पे बेस मटेरियल में स्लेग का इंक्लूजन हो, स्लेग जो है अंदर चला जाएगा, इंक्लूड हो जाएगा। इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, स्लेग इंक्लूजन्स, जो कि होना नहीं चाहिए। ये आपकी प्रॉपर्टी मटेरियल की बिगाड़ देगी। और क्या हो सकता है, अगर हम लोग फ्लक्स की कोटिंग करते हैं तो वो क्या करेगा भाई, मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगा। कहाँ से, एटमॉस्फेयर से एब्जॉर्ब करेगा। और they will enter the liquid metal due to high temperature, moisture will be किसमें डिसइंटीग्रेट हो जाएगा, हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में। और हाइड्रोजन के कारण गैस डिफेक्ट्स हो जाएंगे और ऑक्सीजन के कारण क्या हो जाने वाला है यहाँ पे, ऑक्सीजन के कारण यहाँ पे जो है मेटल ऑक्साइड, मतलब मेटल ऑक्साइड का फॉर्मेशन होगा, जो कि भैया आपको वेल्डिंग करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। तो ये जो गैस डिफेक्ट्स जो फॉर्म होते हैं, ये सब सारे जो डिफेक्ट्स आपको यहाँ पे निकल के आया है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, is known as damped electrode बोलेंगे। फिर क्या बोला कि बाय यूजिंग फ्लक्स कोटिंग, अगर हम लोग फ्लक्स कोटिंग का यूज़ करते हैं, it will difficult to aluminium और मैग्नीशियम एलॉय जो होते हैं उसको हम लोग को वेल्डिंग करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। ये आपको समझ में आ गया क्योंकि मेटल ऑक्साइड का फॉर्मेशन हो जाती है। और जो मेटल ऑक्साइड के फॉर्मेशन होने से होता क्या है कि जो मेटल ऑक्साइड की जो टेम्परेचर होती है उसको जो मेल्ट करने के लिए टेम्परेचर चाहिए वो आपको बेस मटेरियल से भी ज़्यादा चाहिए। बेस मटेरियल यहाँ एल्यूमिनियम का 600 है और भाई साहब को चाहिए 2700 डिग्री सेल्सियस। तो भाई मेटल ऑक्साइड का वेल्डिंग करने में दिक्कत होगा कि नहीं, बहुत होगा एल्यूमिनियम के केस में। तो एंड ऑक्साइड मेल्टिंग टेम्परेचर उसकी क्या होती है, ज़्यादा होती है। और मेल्टिंग टेम्परेचर किसके कंपेयर में, बेस मटेरियल के कंपेयर में। तो इसीलिए जो ये एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम जो एलॉय होते हैं इसको हम लोग shielded gas arc welding technique के द्वारा वेल्डिंग किया जाता है। पूछा जाएगा कि बताओ एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम में कौन सा पावर सप्लाई यूज़ करेंगे ना, एसी पावर सप्लाई। और वेल्डिंग का टेक्निक कौन सा यूज़ करने वाले हो ना, shielded gas arc welding technique. और शील्डेड गैस आर्क, मैंने आपको आपको अगर याद आ रहा होगा क्लासिफिकेशन, जब हम लोगों ने वेल्डिंग का क्लासिफिकेशन किया था तो इसको थ्री मेजर पार्ट में बांटा था, सॉलिड, लिक्विड जिसको हम लोग फ्यूजन भी बोलते थे, और आपका हो गया सॉलिड एंड आपका हो गया सॉलिड एंड लिक्विड दोनों मिला के। फिर इस लिक्विड को हम लोगों ने कितने भागों में बांटा था? लिक्विड को आर्क में बांटा था, रेजिस्टेंस में बांटा था, और आपका एक याद आ रहा होगा केमिकल रिएक्शन में बांटा था, ठीक है। अब ये जो यहाँ पर आपका ये वाला जो आपका आर्क वेल्डिंग था, ये आर्क वेल्डिंग जो आपका यहाँ पर था, आर्क वेल्डिंग, ये जो आपका यहाँ पे आर्क वेल्डिंग था वो भी तीन पार्ट में था। कौन सा? सबमर्ज मेटल आर्क वेल्डिंग, फिर उसमें था आपका सील्डेड गैस, और एक था आपका वहाँ पे आई थिंक उस कंडीशन में, और एक था आपका समर्स, समर, उसमें एक सिल्डेड गैस होगा, देखिएगा, ठीक है। सिल्डेड गैस तो ये हो गया, और एक कोई उसमें क्लासिफिकेशन था, और इस सिल्डेड गैस में तीन था जिसको हम लोग बोलते हैं TIG welding, tungsten inert gas welding था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो है, यहाँ पर आपका मिग वेल्डिंग था, मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग था, और एक प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग। तो अब आपको समझ में आ गया कि नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इस तीनों वेल्डिंग का टाइप्स जो है पढ़ने वाले हैं, और यहाँ से क्वेश्चन भी आपका आना फिक्स है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि नॉमेनक्लेचर किस तरीके से होता है इलेक्ट्रोड का, किसका क्या मीनिंग होता है भैया, इसका मीनिंग होता है क्या कि कौन सा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, इसका मीनिंग होता है कि भैया आपने कौन सा फ्लक्स कोटिंग यूज़ किया है, इसका मतलब होता है कि भाई इलेक्ट्रोड की पोजीशन कौन सा है, इसका क्या मीनिंग होता है, पोलैरिटी कौन सा यूज़ हुआ, ये आपका इलेक्ट्रोड के स्ट्रेंथ बताता है, ये कोई स्पेसिफिक और भी चीज़ के बारे में इलेक्ट्रोड के बारे में जानकारी देता है। इस तरीके से हम लोग देखा कि फ्लक्स कोटिंग के भी कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं, और एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के केस में हम लोग एसी पावर सप्लाई यूज़ करते हैं, और वेल्डिंग का टेक्निक कौन सा था, shielded gas arc welding technique. तो ये मेरा लेक्चर नंबर आप लोगों का सिक्स था, और इसकी भी जो आपको पीडीएफ है वो मिल जाएगी कहाँ, one and only one place, that is Telegram channel, जिसका लिंक आपको यहाँ पे जो मोर वाला बटन है उसको एक बार क्लिक करना, एक बार में नहीं दिखेगा तो दूसरा बार क्लिक करना, वहाँ पर आपको वो लिंक वहाँ पे मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करो और भाई मज़े करो, वहाँ पे नोट्स बनाओ। उसके बाद धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे आप आर एस खुर्मी का क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास आ, इसकी वाली होगी, क्या बोलते हैं, यूथ पब्लिकेशंस की होगी, वो कर सकते हो, या तो अगर आपके पास स्पेसिफिक SSC JE वगैरह की भी अगर रखे होगे तो उसका भी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस धीरे धीरे कर सकते हो। तो इसी तरीके से हम लोग धीरे धीरे वेल्डिंग को अब खत्म करने वाले हैं। लेक्चर कैसा लग रहा होगा यार, जरूर इसका फीडबैक देना, ठीक है, जिससे मुझे समझ में आए आपको लेक्चर जो मैं बोल रहा हूँ, समझा रहा हूँ, आप तक पहुँच रही है कि नहीं, वो आप फीडबैक जरूर देना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। So guys, thanks for watching this video.